Welcome to Learner Bee, I am Shivani Chauhan. Class seventh maths chapter two exercise 2.4 का हम लोग क्वेश्चन वन देखने वाले हैं। इससे पहले हम लोग Fractions पार्ट वाला देख रहे थे, अब हम आ रहे हैं इसके डेसिमल पार्ट पर। तो देखो जो डेसिमल वाला है उसमें हम लोग क्या कर रहे हैं, टू ज़ीरो पॉइंट टू की मल्टीप्लाई आप लोगों को सिक्स से करनी है। तो यानी कि हमें ये सीखना है कि किस तरीके से हम लोग डेसिमल्स लगाएं। तो हमें क्या सीखना है, हमें सीखना है डेसिमल लगाना। तो भाई डेसिमल लगाना सीखना है तो सीख लेते हैं, चलिए। हाँ, तो क्या करना होता है, आपको सिंपल मल्टीप्लाई ही करनी होती है। तो क्वेश्चन नंबर वन जो है मेरा, मैं उसमें आपको दिखाती हूँ कि हमें क्या करना होता है। हमें बेसिक मल्टीप्लाई करनी होती है और मल्टीप्लाई के बाद हम लोगों को जो है डेसिमल को लगा देना होता है। तो देखो 0.2 की मल्टीप्लाई आप 6 से करेंगे तो आप भूल जाओ यहाँ पे कुछ ज़ीरो है कुछ पॉइंट है, भूल जाओ। आप देखो कि नंबर क्या है, नंबर है टू और नंबर है सिक्स। टू की मल्टीप्लाई आपने करी सिक्स से तो क्या आया ट्वेल्व। तो मैं तो क्या करूँगी, मैं सिंपली ट्वेल्व लिख दूँगी, ठीक है, लिख दिया। अब आप क्या करोगे, ट्वेल्व लिख दिया ना आपने, तो जब आपने ट्वेल्व लिख दिया है तो इसके बाद आप लोगों को पॉइंट देखना है कि पॉइंट के बाद कितने नंबर हैं। पॉइंट के बाद है एक नंबर, वन, एक नंबर है पॉइंट के बाद। तो आप लोगों को क्या करना होगा, आपको जो आपका आंसर आया है ना मल्टीप्लाई करने के बाद, उसके राइट की तरफ आएंगे आप लोग ऐसे करके, और आप क्योंकि पॉइंट एक के पॉइंट के बाद एक नंबर था तो आप एक नंबर के आगे पॉइंट लगा देंगे। आई बात समझ? थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड जान पड़ रही है बात, हमें ऐसा लग रहा है कि 0.2 की मल्टीप्लाई आप 6 से करोगे तो आप पॉइंट वॉइंट भूल जाओ, आप 2 की मल्टीप्लाई 6 से करो तो आएगा 12, 12 लिख दो। और पॉइंट था ना, पॉइंट के बाद एक ही नंबर था बस, तो आपका जो मल्टीप्लाई करने के बाद आंसर आया है ना, तो आप पीछे से आओगे, यानी कि अपने राइट हैंड साइड से आगे की तरफ बढ़ोगे और एक नंबर के आगे पॉइंट लगा दोगे। अभी आगे हम और क्वेश्चंस करते हैं, आपको समझ में आएगा और ज़्यादा अच्छे तरीके से। देखो नेक्स्ट है, सेकंड पार्ट है eight into four point six. ये तो फर्स्ट पार्ट था, eight into four point six. आप पॉइंट पॉइंट भूल जाओ, आप सोचो कि आपको फोर्टी सिक्स की मल्टीप्लाई एट से करनी है। सिक्स एट ज़ा फोर्टी एट, एट फोर ज़ा थर्टी टू, थर्टी टू और फोर थर्टी एट। तो आपका क्या आया, आपका आया थ्री एट्टी एट। अब आप देखो पॉइंट जो है, पॉइंट के बाद एक ही नंबर है, तो इसमें आप लोग यहाँ पीछे से चलोगे और एक नंबर के आगे पॉइंट लगा दोगे। मतलब जो क्वेश्चन में जैसे एक पॉइंट होता है ना, पॉइंट के बाद एक ही नंबर आ रहा होता है ना, तो आपको बिल्कुल यही करना होता है कि पॉइंट के बाद एक ही नंबर आना चाहिए, बस। चलो थर्ड पार्ट, थर्ड पार्ट है two point seven one into five. अब देखो पॉइंट के बाद दो नंबर है ना, तो आंसर में भी पॉइंट के बाद दो नंबर ही आने चाहिए, ये हमारी सीख होती है। Two point seven one into five, तो आप क्या करेंगे, टू सेवेंटी वन की मल्टीप्लाई फाइव से कर दो, वन फाइव ज़ा फाइव, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, फाइव टू ज़ा टेन और टेन प्लस थ्री थर्टीन। तो आपका क्या आ गया, आपका आंसर आ गया one three three five. Point के बाद कितने नंबर हैं, दो नंबर है ना, तो आप दो नंबर के आगे पॉइंट लगा दोगे। पॉइंट फिर आप पीछे से लगाते हो, यहाँ से चलेंगे तो कितने नंबर, पॉइंट के बाद दो नंबर, तो पॉइंट के बाद दो नंबर ही आने चाहिए। पॉइंट के बाद इधर भी दो नंबर थे और पॉइंट के बाद इधर भी दो ही नंबर आने चाहिए। तो हम क्या करेंगे, जो भी हमारा आंसर आता है ना उसको हम लोग पीछे से चलते हैं। पॉइंट इसमें देखेंगे पॉइंट के बाद दो नंबर है तो पीछे से एक दो और लगा दिया पॉइंट। इस तरीके से हमारा पॉइंट का सिलसिला चलता है। अब फोर्थ पार्ट देखते हैं। फोर्थ पार्ट जो है होपफुली आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। Twenty point one into four, तो पॉइंट भूल जाओ, two zero one into four, four one ज़ा फोर, फोर ज़ीरो ज़ा ज़ीरो, फोर टू ज़ा एट, क्या आया एट ज़ीरो फोर। पॉइंट के बाद एक नंबर, तो पीछे से एक नंबर के आगे पॉइंट लगा दिया, सिंपल। फोर्थ पार्ट हो गया। Fifth, zero point zero zero five into seven, zero point zero zero five की मल्टीप्लाई सेवन से करो, चलो सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, तो थ्री ज़ीरो ज़ा ज़ीरो और कैरी थ्री तो थ्री, फिर से आप पॉइंट लगा दो, सेवन ज़ीरो ज़ा ज़ीरो, ऐसे भी कर सकते हो। तो क्या हो गया ज़ीरो पॉइंट थ्री फाइव, जहाँ पॉइंट था वहीं के वहीं पॉइंट लगा दिया। तो सिंपल सा पॉइंट के बाद दो नंबर आ रहे थे ना, तो पॉइंट के बाद दो ही नंबर आएंगे, बस। फिफ्थ पार्ट हो गया अपना। सिक्स्थ देख लेते हैं।
Two one one point zero two सीटियाँ लग रही हैं इंटू फोर। तो देखो two one one zero two four multiply कर दो, फोर टू ज़ा एट, फोर ज़ीरो ज़ा ज़ीरो, फोर वन ज़ा फोर, फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट। पॉइंट के बाद कितने नंबर? दो। तो यहाँ पर दो नंबर के आगे पॉइंट, तो यहाँ पर भी दो नंबर के आगे पॉइंट, या फिर आप देखो ना यहाँ पर पॉइंट था तो कितने थे, एक दो, तो यहाँ पीछे से स्टार्ट करेंगे और एक दो के आगे पॉइंट लगा दोगे। Seventh last part, two into zero point eight six, तो ज़ीरो पॉइंट एट सिक्स की मल्टीप्लाई कर दो टू से, टू सिक्स जा ट्वेल्व, एट टू जा sixteen, seventeen, point as it is उतार दो और यहाँ पे वन, तो वन पॉइंट सेवन टू, ये हमारे पास आंसर आ गया। होपफुली आप लोगों को समझ में आ गया होगा, क्योंकि पॉइंट के बाद दो नंबर थे तो दो नंबर के आगे मैंने पॉइंट लगा दिया। तो ये हम लोगों ने देख लिया question number one. Thank you.